Hello everyone, welcome to Study Explosion. आज हम करेंगे Compound Interest की नेक्स्ट टाइप जो बेस्ड है Rate of Interest के ऊपर, ठीक है, रेट परसेंट निकालना। तो सबसे पहले रेट परसेंट निकालने के लिए हमें अमाउंट का फार्मूला पता होना चाहिए। तो अमाउंट निकालने के लिए फार्मूला क्या था? Principal into one plus rate by hundred की होल पावर टाइम टी। तो देखिए first question, a sum of R S ten thousand amount to R S eleven thousand twenty five in two years at certain rate of interest per annum compounded annually the rate of interest per annum is. कहते हैं कि प्रिंसिपल कितना है, टेन थाउजेंड है, वह अमाउंट में बदल जाता है दो सालों के बाद कितना, इलेवन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। तो देखिए अमाउंट निकालने के लिए क्या था formula, principal into one plus R by hundred की पावर टी। अब देखिए अमाउंट दिया है कितना, one one zero two five equal to principal भी दिया है ten thousand into one plus rate हमने निकालना है तो उसको रहने दो आर ही, ठीक है, डिवाइड बाय हंड्रेड की होल पावर टाइम कितना है टू ईयर। तो जहाँ से टेन थाउजेंड को नीचे ले आइए, ये बन जाएगा one one zero two five divide by ten thousand और इक्वल हो जाएगा one plus R by hundred की होल पावर टू। अब देखिए one one zero two five, इसके लिए आपको स्क्वायर पता होने चाहिए, जिस बच्चे ने अच्छे से लर्न किए होंगे वो बता देगा। अब नीचे टेन थाउजेंड है तो टेन थाउजेंड आपको पता है किसका स्क्वायर है, हंड्रेड का स्क्वायर, ठीक है, हंड्रेड का स्क्वायर, और ऊपर किसका स्क्वायर है, हंड्रेड फाइव का स्क्वायर, ये सेम हो जाएगा इस क्वेश्चन के बराबर। तो जहाँ से one zero five divide by hundred का होल स्क्वायर बन जाएगा और ये इक्वल होगा किसके, one plus R by hundred का होल स्क्वायर। तो जहाँ से स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो जहाँ से वन को लेफ्ट साइड लाएंगे तो जो बन जाएगा one zero five by hundred minus one equal to R by hundred बन जाएगा। तो जहाँ से हंड्रेड की क्रॉस मल्टीप्लाई होगी वन से तो हंड्रेड बन जाएगा, हंड्रेड फाइव में से हंड्रेड जाएगा तो फाइव रह जाएगा, फाइव बाय हंड्रेड आ जाएगा, जो इक्वल हो जाएगा किसके, आर बाय हंड्रेड से। तो हंड्रेड से हंड्रेड चला जाएगा तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव। तो Rate of Interest कितना आ गया, फाइव परसेंट। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the interest is compounded annually an amount of R S twenty five thousand becomes R S thirty six thousand after two year, then find the rate of interest. तो आपको प्रिंसिपल और अमाउंट दिया है, टाइम भी दिया है, आपने निकालना क्या है, Rate of Interest। तो Rate of Interest निकालने के लिए अमाउंट, अमाउंट कितना है, thirty six thousand equal to principal, principal कितना है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वन प्लस आर हमने निकालना है और डिवाइड बाय हंड्रेड की होल पावर कितनी, टू, टाइम दिया है टू, ठीक है। तो one two three one two three, तो जहाँ से ये आपका बन जाएगा thirty six by twenty five equal to one plus R by hundred की होल पावर टू। तो जहाँ से थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव किसके स्क्वायर हैं, थर्टी सिक्स सिक्स का है, ट्वेंटी फाइव फाइव का है, whole square equal to one plus R by hundred का होल स्क्वायर बन जाएगा। तो जहाँ से स्क्वायर से स्क्वायर चला जाएगा तो सिक्स बाय फाइव, जब वन लेफ्ट साइड आएगा तो माइनस वन में बदलेगा और ये आर बाय हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। तो जहाँ से फाइव की वन से क्रॉस मल्टीप्लाई होगी तो फाइव इंटू वन होगा तो फाइव, सिक्स माइनस फाइव होगा तो one, one by five equal to R by hundred बन जाएगा। तो जहाँ से फाइव इंटू ट्वेंटी करेंगे तो हंड्रेड बन जाएगा, ट्वेंटी की क्रॉस मल्टीप्लाई वन से होगी तो ट्वेंटी बन जाएगा, ट्वेंटी इक्वल टू आर, यानी कि आर परसेंट कितना आ गया, ट्वेंटी परसेंट। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if an investment of R S one thousand amount to R S fourteen hundred forty in two years when compounded annually then what is the rate of interest. तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। तो अमाउंट निकालने का फार्मूला क्या है, amount by P one plus R by hundred की होल पावर टी। तो अमाउंट यहाँ पे कितना है वन फोर फोर जीरो, डिवाइड होगा प्रिंसिपल से, प्रिंसिपल कितना है one thousand equal to one plus R हमने निकालना है डिवाइड बाय हंड्रेड की होल पावर टू, ठीक है। तो जीरो से जीरो चला जाएगा, जहाँ से one plus R by hundred square को लेफ्ट साइड लाएंगे तो रूट में बदल जाएगा, ये बन जाएगा one forty four by hundred. अब वन फोर्टी फोर किसका स्क्वायर रूट है, ट्वेल्व का, और हंड्रेड टेन का, तो ट्वेल्व बाय हंड्रेड इक्वल हो जाएगा किसके, one plus R by hundred के। तो जहाँ से twelve by ten plus one left side जाएगा तो माइनस वन में बदल जाएगा, equal to R by hundred आ जाएगा। तो ten into one one, sorry ten, तो ट्वेल्व में से टेन जाएगा, टू रह जाएगा, two by ten equal to R by hundred. Zero से जीरो चला जाएगा तो टेन की क्रॉस मल्टीप्लाई होगी टू से तो कितना बन जाएगा ट्वेंटी, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट होगा इस क्वेश्चन का right answer, option D. Next question देखिए, a sum of money becomes eight time of itself in three years at compound interest compounded annually, the rate of interest is. कहते हैं कि एक सम ऑफ मनी, एक पैसा है जो आठ गुना हो जाता है तीन सालों में Compound Interest के हिसाब से, तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। तो हम लेट कर लेते हैं कि वो मनी, वो सम जो पैसा होगा हम मान लेते हैं वह पी होगा, ठीक है। तो आठ गुना हो जाएगा तो वह अमाउंट में बदल जाएगा, तो अमाउंट कितना हो जाएगा एट टाइम, यानी कि एट पी।
टाइम उन्होंने दिया है थ्री ईयर, ठीक है, तो Rate of Interest निकालना है। तो देखिए अमाउंट का फार्मूला क्या है, P into one plus R by hundred की पावर टी। अब अमाउंट कितना है, एट पी, प्रिंसिपल आ जाएगा P into one plus R by hundred की होल पावर टी। तो देखिए जहाँ से पी से पी चला जाएगा, eight equal to one plus R by hundred T. Time उन्होंने गिवन दिया है कितना है, थ्री। अब एट को भी हमने पावर में थ्री में बदलना है, यानी कि टू का क्यूब करेंगे तो एट बन जाएगा, equal to one plus R by hundred की होल पावर थ्री। तो थ्री से थ्री चला जाएगा, जहाँ से two equal to one plus R by hundred आ जाएगा, ठीक है। ये वन लेफ्ट साइड आएगा तो टू माइनस वन बन जाएगा, two minus one equal to R by hundred आ जाएगा, तो टू में से बन जाएगा one, one equal to R by hundred आ जाएगा, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, हंड्रेड की वन से मल्टीप्लाई होगी तो हंड्रेड बन जाएगा, तो आर की वैल्यू आ जाएगी हंड्रेड परसेंट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the rate of interest for a sum that becomes fourteen thousand six hundred forty one divide by ten thousand time of itself in four years compounded annually. तो Rate of Interest निकालना है आपको, अमाउंट और प्रिंसिपल गिवन दिया गया है, ठीक है। तो अमाउंट गिवन है तो amount equal to principal into one plus rate by hundred की होल पावर टाइम होगा। अब देखिए अमाउंट कितना है, one four six four one, divide करेंगे प्रिंसिपल से, प्रिंसिपल कितना है ten thousand, equal to one plus rate हमने निकालना है उसको रहने दो आर ही, डिवाइड बाय हंड्रेड की पावर टी, टी यानी कि फोर आ जाएगा, ठीक है। अब जहाँ पे पावर फोर है तो ध्यान रखिए कैसे करना होता है इस क्वेश्चन को कि हमें जहाँ पे क्या वैल्यू लानी है। जहाँ पे पावर फोर है तो जहाँ पे भी पावर फोर बनेगी। तो देखिए जहाँ पे जीरो कितने हैं, वन टू थ्री फोर, यानी कि टेन की पावर फोर होगा। अगर ये टेन की पावर फोर है तो ऊपर वाला भी इसके हेर फेर में होगा, तो वो क्या होगा, आप इलेवन को चेक कर लीजिए, इलेवन इंटू फोर, तो इलेवन इंटू थ्री होगा one three three one, into eleven करेंगे तो जब बन जाएगा one three three one into one three three one, ये बन जाएगा वन फोर सिक्स फोर वन, बिल्कुल सही, ये होगा इलेवन की पावर फोर। ये आ जाएगा one plus R by hundred की होल पावर फोर। तो जहाँ पे इलेवन की पावर फोर और टेन की पावर फोर, तो हम इलेवन और टेन दोनों की पावर फोर ले लेंगे, ये इक्वल हो जाएगा one plus R by hundred की होल पावर फोर। तो फोर से फोर चला जाएगा, तो वन को लेफ्ट साइड लाएंगे, ये बन जाएगा eleven by ten minus one equal to R by hundred. तो जहाँ से बन जाएगा eleven minus ten by ten equal to R by hundred. तो जहाँ से वैल्यू बन जाएगी इलेवन में से टेन जाएगा one, one by ten equal to R by hundred. तो जीरो से जीरो चला जाएगा तो आर की वैल्यू आ जाएगी टेन की क्रॉस मल्टीप्लाई वन से होगी तो टेन बन जाएगा, आर बन जाएगा टेन परसेंट, यानी कि Rate of Interest कितना निकला टेन परसेंट। ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a sum of money becomes R S ten thousand six hundred forty eight after three years and nine thousand six hundred eighty after two years of compound interest compounded yearly, what is the rate of interest. कहते हैं कि कोई पैसा है जो तीन साल के बाद बन जाता है दस हज़ार छः सौ अड़तालीस एंड दो साल के बाद बन जाता है नाइन हज़ार नौ हज़ार छः सौ अस्सी, ठीक है। तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। तो देखिए मैं इसको ट्रिक से समझाऊंगा। तीन साल के बाद पैसा कितना बनता है ten thousand six hundred forty eight और आफ्टर टू ईयर बनता है नाइन सिक्स एट जीरो, ठीक है। तो जहाँ से अगर मैं तीन साल में से दो साल को माइनस कर दूं तो एक साल रह जाएगा, ठीक है। तो सेम जहाँ से माइनस होगा तो एट सिक्स नाइन रह जाएगा। अब हम ये कह सकते हैं कि हमने एक साल का इंटरेस्ट निकाल लिया। अब आपको पता है एक साल का जो इंटरेस्ट होता है वह सिंपल इंटरेस्ट हो चाहे Compound Interest हो वह सेम होता है, ठीक है। और ये एक साल का इंटरेस्ट हमने किस पे निकाला है नाइन सिक्स एट जीरो पे, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि प्रिंसिपल नाइन सिक्स एट जीरो है और इंटरेस्ट कितना है नाइन सिक्स एट। तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। तो Rate of Interest निकालने के लिए नाइन सिक्स एट को ऊपर रखिए और किस, किसका है नाइन सिक्स एट जीरो का इंटू हंड्रेड कर दीजिए। जहाँ फिर आप जहाँ पे एस आई का फार्मूला भी लगा सकते हो, एस आई आपके पास है, प्रिंसिपल है, तो टाइम भी टाइम आ जाएगा वन ईयर, तो जहाँ से आंसर आपका बन जाएगा P R T by hundred लगाकर, ठीक है। क्योंकि क्यों लगाना है जहाँ पे एस आई, क्योंकि एक साल का इंटरेस्ट है। तो मैंने आपको बेस में बताया था कि एक साल का चाहे एस आई हो चाहे सी आई हो, दोनों सेम रहते हैं। तो जहाँ से जीरो से जीरो चला जाएगा, nine six eight into nine six eight cut जाएगा, तो बचा क्या, आर की वैल्यू क्या आ जाएगी टेन परसेंट, और टेन परसेंट होगा इस क्वेश्चन का right answer, option A. Next question देखिए, a sum of money amounts to R S sixteen hundred in two years and R S seventeen hundred in three year. कहते हैं कि कोई सम है जो अमाउंट में बदल जाता है, सिक्सटीन हंड्रेड हो जाता है दो सालों में और सेवनटीन हंड्रेड हो जाता है तीन सालों में, at compound interest compounded annually, but is the rate of interest. तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। तो देखिए टू ईयर में प्रिंसिपल अमाउंट में बदल के हो जाता है सिक्सटीन हंड्रेड और थ्री ईयर में सेम प्रिंसिपल बदल के कितना हो जाता है सेवनटीन हंड्रेड। तो जहाँ से हम तीन में से दो को बाहर निकाल देंगे तो एक साल रह जाएगा, सेम सेवनटीन हंड्रेड में से सिक्सटीन हंड्रेड को बाहर निकाल देंगे तो क्या रह जाएगा हंड्रेड। तो हम ये कह सकते हैं कि ये इंटरेस्ट होगा एक साल का। तो एक साल का चाहे सी आई हो चाहे एस आई हो दोनों सेम रहते हैं। तो इंटरेस्ट आ गया हंड्रेड, प्रिंसिपल कितना है सिक्सटीन हंड्रेड और टाइम गिवन है कितना, टाइम हमने निकाल लिया अब कितना वन ईयर। तो यहाँ से निकालना क्या है रेट। तो अभी मैं आपको एस आई से भी समझा देता हूँ। तो एस आई का फार्मूला क्या था, P into R into T by hundred. तो जहाँ से एस आई है हंड्रेड, पी है सिक्सटीन हंड्रेड इंटू रेट हमने निकालना है, टाइम है वन और डिवाइड किससे करेंगे हंड्रेड से। तो हंड्रेड से हंड्रेड चला जाएगा तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी hundred by sixteen, sixteen four से जाएगा, फोर इंटू फोर ये ट्वेंटी फाइव से जाएगा तो four into six point two five से चला जाएगा। तो आर की वैल्यू क्या आ गई six point two five percent, six point two five percent होगा इस क्वेश्चन का right answer, option B. Next question देखिए, a sum of money was lent on compound interest, it became 500 at the end of first year and 550 at the end of second year, find the rate of compound interest per annum. तो देखिए कहते हैं कि a sum of money was lent on compound interest, compound interest पे कोई पैसा उधार दिया जाता है, it became R S five hundred at the end of first year, first year के एंड में वह फाइव हंड्रेड बन जाता है एंड सेकंड ईयर के एंड में वह फाइव फिफ्टी बन जाता है। तो बताओ Rate of Interest क्या होगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट ईयर, ये सेकंड ईयर, तो फर्स्ट ईयर में जो है बन जाता है फाइव हंड्रेड और सेकंड ईयर में जो है बन जाता है फाइव फिफ्टी, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि फाइव हंड्रेड में फिफ्टी और बढ़ा, ठीक है। तो सेकंड ईयर आपको पता है ये जो इंटरेस्ट होता है ये फर्स्ट ईयर के इंटरेस्ट का इंटरेस्ट होता है, तो हम ये कह सकते हैं फाइव हंड्रेड का फिफ्टी अगर देखा जाए तो फाइव हंड्रेड का कितने परसेंट फिफ्टी होगा, फाइव हंड्रेड का टेन परसेंट करेंगे तो एक जीरो हट जाएगा, फिफ्टी रह जाएगा, टेन परसेंट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आ गया हो, ठीक है। एक मेथड और बता देता हूँ, फर्स्ट ईयर के एंड में पैसा कितना बन जाता है फाइव हंड्रेड, सेकंड ईयर के एंड में पैसा कितना बन जाता है फाइव फिफ्टी। तो Rate of Interest निकालना है, Rate of Interest क्या कहता है फाइव फिफ्टी माइनस फाइव हंड्रेड, तो डिवाइड बाय फाइव हंड्रेड कर लो इंटू हंड्रेड, तो फाइव फिफ्टी में से फाइव हंड्रेड जाएगा तो फिफ्टी रह जाएगा, तो फिफ्टी इंटू टेन करेंगे फाइव हंड्रेड बन जाएगा, जीरो से जीरो चला जाएगा, बचा क्या टेन परसेंट, तो टेन परसेंट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if the amount received at the end of second and third year at compound interest on a certain sum is R S eighteen hundred and R S nineteen hundred twenty six respectively, what is the rate of interest. कहते हैं कि किसी प्रिंसिपल का दो साल के बाद अमाउंट बन जाता है एटीन हंड्रेड और तीन साल के बाद बन जाता है नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, तो बताओ Rate of Interest क्या होगा। ये फर्स्ट ईयर होगा, ये सेकंड ईयर होगा, ये थर्ड ईयर होगा। तो सेकंड ईयर के एंड में अमाउंट बन जाता है एटीन हंड्रेड और थर्ड ईयर के एंड में बन जाता है नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स। तो हम ये कह सकते हैं सेकंड से थर्ड ईयर तक इंटरेस्ट कितना बढ़ा, वन ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, किस पे, एटीन हंड्रेड पे। तो प्रिंसिपल मिल गया हमें कितना, एटीन हंड्रेड, एस आई भी मिल गया। अब आप, मैंने आपको बताया एक साल का चाहे एस आई लो चाहे सी आई लो, दोनों सेम रहते हैं। तो टाइम कितना होगा, एक साल, वन ईयर। तो एस आई क्या कहता है, P R T by hundred, P R T by hundred. तो एस आई कितना है, वन ट्वेंटी सिक्स, प्रिंसिपल कितना है, one eight zero zero, rate of interest हमने निकालना है, टाइम वन ईयर है और डिवाइड कर देंगे किससे, हंड्रेड से, तो हंड्रेड से हंड्रेड चला जाएगा, एटीन इंटू सेवन करेंगे तो वन ट्वेंटी सिक्स बन जाएगा। तो Rate of Interest निकल गया कितना, सेवन परसेंट, सेवन परसेंट होगा इस क्वेश्चन का right answer, option B. Next question देखिए, at what rate per annum will R S thirty two thousand yield a compound interest of R S five zero four four in nine month interest being compounded quarterly. देखिए कंसेप्ट है क्वार्टरली का, तो मैंने आपको बताया है जब भी बात हाफ ईयरली या क्वार्टरली की होगी, हाफ ईयरली की होगी तो रेट को डिवाइड कर देना है टू से और टाइम को मल्टीप्लाई कर देना है टू से, बट जब क्वार्टरली होगी तो रेट को डिवाइड कर देना है फोर से और टाइम को मल्टीप्लाई कर देना है फोर से। बट रेट हमने यहाँ पे निकालना है, लेकिन टाइम उन्होंने दिया है नाइन मंथ, तो नाइन इंटू फोर करेंगे थर्टी सिक्स मंथ बन जाएंगे। तो मंथ को ईयर में बनाने के लिए divide by twelve, twelve into three, three year होगा टाइम, ठीक है। तो देखिए Rate of Interest निकालना है तो अमाउंट कितना बन जाएगा, आपको प्रिंसिपल दिया है थ्री टू जीरो जीरो और Compound Interest दिया है कितना, फाइव जीरो फोर फोर। तो हम इन दोनों को सम करेंगे, प्रिंसिपल प्लस Compound Interest ही होगा अमाउंट, तो ये बन जाएगा thirty seven thousand forty four. तो अमाउंट निकालना का फार्मूला क्या है, principal into one plus R by hundred की होल पावर टी, ठीक है। तो अमाउंट देखिए कितना है, three seven zero four four, divide कर दीजिए इसे प्रिंसिपल से, प्रिंसिपल है thirty two thousand into one plus rate हमने निकालना है और डिवाइड कर दीजिए हंड्रेड से, और टाइम कितना है थ्री ईयर, ठीक है। अब देखिए ये कट जाएगा आपका एट थाउजेंड से, एट थाउजेंड इंटू थ्री, और ये कट जाएगा किससे? नाइन टू सिक्स वन से। अब nine two six one divide by eight thousand, जहाँ पे पावर थ्री है तो एट थाउजेंड किसका क्यूब होगा? ट्वेंटी का, और नाइन टू सिक्स वन होगा ट्वेंटी वन का होल क्यूब। ये इक्वल होगा किसके? One plus R by hundred की होल पावर थ्री। तो थ्री से थ्री चला जाएगा, जहाँ पे वन को लेफ्ट साइड लाएंगे तो ये बन जाएगा twenty one by twenty minus one equal to R, R by hundred. तो ट्वेंटी की वन से मल्टीप्लाई हो जाएगी, ट्वेंटी बन जाएगा, ट्वेंटी वन माइनस ट्वेंटी करेंगे तो वन आ जाएगा, one by twenty equal to हो जाएगा आर बाय हंड्रेड। तो ट्वेंटी इंटू, जहाँ पे कोई गलती लग रही है शायद, देखिए जब बात क्वार्टरली की थी तो टाइम तो हमने थ्री ईयर बना लिया, ठीक है, लेकिन Rate of Interest भी तो आर बाय फोर करना था, तो हम भूल गए जहाँ पे डिवाइड फोर करना, जहाँ पे फोर आना था, तो four into hundred four hundred बन जाना, जहाँ पे ये बन जाएगा आपका फोर हंड्रेड फोर हंड्रेड, ठीक है। तो अब जहाँ पे वैल्यू बन जाएगी one by twenty equal to R by four hundred, zero से जीरो चला जाएगा, टू इंटू ट्वेंटी करेंगे फोर्टी बन जाएगा, ट्वेंटी इंटू वन करेंगे ट्वेंटी बन जाएगा, तो आर की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए मैंने आपको रेट की हर एक टाइप के क्वेश्चन करवा दिए, जिस जिस टाइप के भी एग्जाम में आते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you class.